व्ल्कंट बैक्टो मैं चैनल मास्टर जी तो इस वीडियो में हम प्ढ़ने वालें कलास 10 के physics का chapter 12 electricity तो electricity क्या होता है यह कैसे और इसके बारे में electric current के बारे में पढ़ेंगे और वी आगे बहुत साय topics हैं उनके बारे में हमें पढ़ना है तो चलिए शुरू करते हैं electricity has an important place in modern society electricity बहुत ही ज़रूरत की चीज है आज के जमाने में it is controllable and convenient form of energy for a variety of uses in homes, schools, hospitals, industries and so on electricity को कहां कहां use करा जाता है homes में, schools में, hospital में, industries में और भी बहुत साही जाना पर use करा जाता है what constitutes electricity? electricity का constitute क्या है? how does it flow in any electric circuit? यह कैसे किसी electric circuit में flow करती है? यानि कि wires में कैसे flow करती है यह? what are the factors that control or regulate the current through an electric circuit वो कौन से factor हैं जो regulate करते हैं या फिर कैसे लोग कंट्रोल करते हैं electric current को किसी भी wire के through flow करने में in this chapter we shall attempt to answer such questions we shall all discuss the heating effect of electric current and its applications हम इस चैप्टर में इनी सब कॉस्चिन को attempt करेंगे और हम इसको पढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा basic बताना चाहरा हूँ जो इस चैप्टर के लिए बहुत important है ठीक है? तो पहले क्या है? आगे आप जब पढ़ोगे तब क्या पढ़ोगे? तो यह क्या देख रहो आप एक cell है ठीक है? आपने चोटे में भी डियाग्रम देखा हुआ यह cell है यह गया wire ठीक है? और यह एक bulb बना देता हूँ मैं यहाँ ठीक है? यह bulb है यह bulb है उसका फिर यहाँ से एक wire गया यह क्या है? यह switch है एक यह switch बना दिया मैंने और यहाँ से यह तो आपने देखा होगा यह dry cell है यह bulb है यह switch है तो यह क्या है? और यह wire है metallic wire ठीक है? तो इसमें क्या होता है? cell के through electrons का flow कराया जाता है cell के through ठीक है? ऐसा तो नहीं है कि cell लगाई ऐसा हमने देखा है ना कि cell लगाते है बल बजल जाता है है ना? तो ऐसे क्यों होता है? क्योंकि cell क्या करता है? cell electrons का flow कराता है तो एक simple electric circuit है जिसमें क्या कर रहा है cell? cell electrons का flow कराएगा तो यह कैसे करता है? वो हम अभी यहाँ पर एक और डियाग्राम में देखते है cell तो यहाँ पर एक मैं डियाग्राम मनाता हूं तो यहाँ पर एक आप डियाग्राम देख सकते हो यहाँ इस वाले हिमें इस वाले में zinc एनोड है इसमें copper cathode है तो इसमें क्या होगा तो इसमें क्या होता है हमने partition के यहाँ पर एक कुछी बी लाईए कि partition हो जाए तो यह अलग पाट है यह अलग पाट है ठीक है तो इसमें क्या होता है zinc atom से मिलकर बना हुआ है ठीक है ठीक है तो वह क्या करेगा zinc zinc अपने electrons को लूज कर देगा ठीक है इलेक्ट्रों को लूज कर देगा ठीक है तो इलेक्ट्रों को जब वह लूज कर देगा तो इलेक्ट्रों को जब वह लूज कर देगा तब वह एक वायर के थूच जाएंगे ठीक है यह इलेक्ट्रों जा रहे है और बीच में जो भी चीज पड़ेगी या तो बल्ब है ये बल्ब है तो बल्ब को या तो ये ग्लो कर देंगे ठीक है कोछ चीज नहीं आती बीच में तो ये जाएंगे और यह कहाँ पर जाएंगे यह जाएंगे copper के पास copper sulfate के पास जाएंगे copper sulfate क्या करेगा इन्हें को gain कर लेगा ठीक है तो अगर आपको मैंने chapter 1 मेरा देखा हूँ आपने chemical reaction का chemical reaction का उसमें क्या था उसमें मैंने oxidation और reduction बताया था ठीक है लेकिन उसमें हाइड्रोजन और oxygen का oxidation और reduction बताया था ठीक है लेकिन मैं इसमें बताता हूँ तो electrons का अगर electrons को lose करते हैं तब oxidation होता है ठीक है और जब reduction कब होता है जब electrons का gain करते हैं तब होता है तो आप इसमें बताइए lose किसने करे losing ने करे थे तो यानि कि इसका oxidation हो गया और gain किसने करे इसने करे तो यानि कि इसका reduction हो गया ठीक है यह थी बास समझ में आगई तो यह copper sulfate जो है यह क्या करेगा यह तूट करना copper ions में तूट जाएगा ठीक है c u2 plus two electron क्या होंगे c u copper ions में तूट जाएगा यह तो इसमें बस इतना ही समझाना था अब आपको समझाना है कि electric current क्या होता है electric current क्या होता है तो देख सकते हैं यहां पर एक diagram मनाता हूं मैं देख सकते हो इलेक्ट्र करेंट क्या है electrons का फ्लो करना Diamond केREW from clock है देख सकते हो यह इसलों का फ्लो हो रहा हैं कि इस साइड हो रहा है है किस साइड हो रहा है इस साइड हो रहा है फ्लू है कि और इसके अपॉजिट डायरेक्शन में करेंट का फ्लू होगा अगा है इसी को हम कहते हैं इलेक्ट्रिक करेंट जिस सइड इलेक्ट्रone फ्लो करते हैं उसके अपोजिट साइड करेंट फ्लो करता है ठीक है यह इन्होंने बताया है इसमें तो आगे अब हम पढ़ते हैं चेप्टर को और आप आप आगे देखोगे के मैंने जो बताया था वह आपको एक एक लाइन में मिलता जाएगा तो चलिए पढ़ते हैं Electric Current and Circuit, We are familiar with Air Current and Water Current, हमने पहली क्लासेज में पढ़ाये एर करेंट और वाटर करेंट के बारे में We know that flowing water continued water current in reverse, flowing water से ही हम जानते हैं कि flowing water से ही water current rise होता है Similarly if the electric charge flows through a conductor for example through a metal wire we say that there is an electric current in the conductor तो इसी तरह electric charge का भी flow होता है, जैसकि water के flow से water current बनता है वैसे ही electric charge के flow से electric current प्रेड्यूस होता है और यह कैसे बहता है, metallic wire से, आपके घर में भी wires लगी होएंगी, वैसे current बहरा होगा तो यह metallic wire से ही क्यों बहता है current, इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा इन टॉर्च, वी नो डेट देट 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 सेल और बैटरी वैंट प्लेज इन प्रॉपर ओडर प्रूफ प्रॉइड फ्लो अफ चार्ज और एन एलेक्रिक करेंट थू दूट बल्प तू ग्लूप यह तो आप जानते होएंगे कि जब टॉर्च को जब हम on करते हैं तब वो on हो जाती है क्योंकि circuit जोन हो जाता है जब off करते है तो circuit ब्रेक हो जाता है तो इसलिए वो बंद हो जाती है टॉर्च यह बताया कि जब switch on होता है तब ही circuit जोन होके वो बल्ब जल जाता है वोट ड़ज एसविच डूट एससे क्या करता है जिससे वो बल्ब को जला देता है एस सुच में का conducting line between the cell and the bulb वोई चीज है कि conducting line मना देता है यानि कि circuit को जोड देता है a continuous and close path of an electric current is called electric circuit continuous or close path को ही electric current कहते है ठीक है कहीं से break होगा तो बल्ब तुझे लेगा नहीं तो इसलिए close path बोला है close path now if the circuit is broken anywhere एकर ऐसा कभी हो कि circuit अगर broken हो जाता है कहीं से या फिर switch को अगर हमने off कर दिया तो current जो होगा flowing करना stop कर जाएगा और bulb glow नहीं होगा यह था torch के बारे में सिर्फ और सिर्फ how do we express electric current हम electric current को कैसे हम express कैसे करें electric current आखिर में होता क्या है electric current is expressed by the amount of charge flow through a particular area in unit time electric current क्या होता है हम इसको express कैसे कर सकते हैं charge flow through a particular area in per unit time ठीक है इसको electric current बोलता है other words में कहें it is the rate of flow of electric charge तो इसको मैं आपको लिखके दिखाता हूं इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है i equal to q upon t इसको particular area in per unit time तो यह q क्या होता है तो इसके टूच्वध था बॉरश्ट प्रेस आप क्योंड़ आड़ेड तो पहले क्या क्या अम्हां जाता था जब इनको हमें Electrons के बारे में नहीं पता था जैसे कि मैं अब अब मैं ये भी बताने वाला कि wires के थुरू ये बिजलही क्यों पास होती है तो देख सकतो, wire के अनदर क्या होता है प्लस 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 मारे बारे माईनस माईनस ओूरण माईनस तो यह सो कि यह प्लश प्लस जो आपको दिखर रहे हैं इनको कहते है इस जो आपको दिखर रहे हैं वह ऊते हैं मैटलेक एटम्स ठीक है यह पॉजिटिव चार्ज होते हैं ठीक है यह क्या करते हैं यह इलेक्ट्रोन को लूज करते हैं ठीक है यह इलेक्ट्रोन को लूज करते हैं यह इलेक्ट्रोन को लूज करते हैं यह इलेक्ट्रोन को लूज करते हैं बहुत सारे लेक्ट्रोन को तो यह पहले जमान में क्या माँआ जाता था कि जिस साइड मेटलिक एटम्स का flow होता है उसी set current का flow होता है ठीक है यह माना जाता था पहले लेकिन यह क्या बाद में क्या करा गया यह गलत हो गया लेकिन कन्वियंटरी हो गया कन्वियंटरी क्या है इन एलेक्षिक सर्केट ऑफ एलेक्ष्ट्रों करैंटेकशन अउध्न फॉलॉ इलेक्षिंट्रों क prawn्टेट्टयू पॉजिआ तो अभी मैंने आपको बताया वो ही है तो देख सकते हैं इस बताया था यह record किस्ञिश्मनल घ्जली कि जिस सैड़ और हमें से साज्टे में से हहाँं जबjakवड़न के बारे में पता चला तब यह This theo सब da jam इन निटरौन से फ्लो होता है यह istáयद से फ्लो परो trusted college नाहें यह पता चला किब्रा पर यह पर करेंगे यहां पर नुदकत इससे फ्लो करेंगे यह नोने इसमें बताया है तो अब देख सकते हैं अब आगे हमार फॉर्मला आई उकल टू क्यों पॉर्म लगा है इस नेट चार्ज क्यू क्या है नेट चार्ज है किसी भी क्रॉस सेक्शन में फ्लो कर रहा हो किस टाइम टी में तो करेंट क्या होगा इसी को हम क्रॉस सेक्शन कहते हैं तो इसमें क्या यह एक फॉर्मला है यह आपके निमेरिकल्स में काम आएगा